हमारा वोट शेयर है वो 40 परसेंट के आसपास अभी भी बना हुआ है। तो आप ये कह दें कि उत्तर भारत से कांग्रेस का सफाया हो गया वो गलत है। हाँ, दक्षिण भारत से भाजपा का सफाया पूरी तरह से हो गया है और उत्तर भारत में 40 परसेंट पे आज भी हम खड़े हैं। तो इससे ये साबित होता है कि पूरे भारत में शायद कांग्रेस इकलौती ऐसी पार्टी है जिसको आप पैन इंडिया पार्टी आज कह सकते हैं। लेकिन इसके साथ मैं एक लाइन और बोलना चाहूँगा, जिस तरह का मीडिया नरेंद्र मोदी जी को मिला है, बड़े किस्मत वाले हैं, कसम से कह रहा हूँ, इतनी अच्छी किस्मत लेकर ये प्रधानमंत्री आए हैं। ऐसा मीडिया आप हमें एक महीने के लिए दे दीजिए और सात दिन के लिए ऐसी एजेंसीज दे दीजिए, ED, CBI, income tax, CAG, सात दिन के लिए एजेंसीज और एक महीने के लिए आज तक। तो यही मांग रहे हैं आपसे।
अच्छा, मतलब चुनाव आपको लड़ना है, चुनाव आप हारे और सारा का सारा दोष आपको अभी भी लगता है कि मीडिया, एक सेकंड सर, एक सेकंड, अब सवाल नहीं पूरा होने देंगे आप, कि सारा का सारा दोष आप मीडिया पे मढ़ दें, आप मढ़ दें कि एजेंसीज की वजह से हुआ।
और फिर देखिए उसके बाद क्या होता है। नहीं साहब, चुनाव चुनाव चुनाव,
अरे एजेंसीज की कार्रवाई तो इलेक्शन वोटिंग के जस्ट पहले छत्तीसगढ़ में हुई, फिर भी जनता ने
देखिए पहली बात तो ये कि मैं आपको दोष नहीं दे रहा, मैं तो श्रेय दे रहा हूं।
नहीं नहीं, आप गलत कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, क्यों ले श्रेय?
आप श्रेय लीजिए, आपको आपको लपक के श्रेय ले लेना चाहिए।
नहीं, आपको लेना चाहिए कि आप राहुल राहुल करते हैं लेकिन राहुल जी जिता नहीं पाते हैं।
ये श्रेय आप आप मोदी जी को श्रेय मत दीजिए।
आप राहुल राहुल करते हैं, राहुल जी जिता नहीं पाते हैं, फिर वही हारते आप हैं और कहते किसी और ने हरा दिया।
अरे मेहनत आपकी और फल ले रहे हैं मोदी जी, ये अच्छी बात थोड़ा ही है। मेहनत आप करते हैं, सत्ता में वो बैठे,
नहीं, आपको ऐसा लगता है, आपको ऐसा लगता है कि मेहनत हम लोग कर रहे हैं, वो पार्टी करती है, वो पार्टी करती है, वो पार्टी करती है जो जीतती है।
हम पूरी मेहनत कर रहे हैं, आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं। नहीं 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 नहीं, ऐसी बात नहीं। देखिए देखिए देखिए, 2000 अंजना जी 2014 तक मैं अभी दे रहा हूं सारे सवाल जो आप नहीं पूछोगे उसका भी जवाब दूंगा।
क्यों, जब आप कर्नाटक में जीते तब भी हमारी मेहनत थी। नहीं नहीं, अब मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना। जब आप कर्नाटक में जीते तब भी मीडिया की मेहनत थी।
रुकिए ना आप, रुकिए ना।
नहीं, जो पूछ रही हूँ वो बता दीजिए ना।
नहीं नहीं, मैं उसका भी दूंगा और जो नहीं पूछेंगी वो भी दूंगा, रुकिए आप। पहले 2014 तक क्या होता था, पार्टियां चुनाव लड़ती थी, मीडिया निष्पक्ष एक भूमिका निभाता था। 2014 के बाद एक इकोसिस्टम चुनाव लड़ते हैं, एक तरफ अकेली विपक्ष, दूसरी तरफ media, agencies, social media, political party. अब आप देखिए कितनी लेवल प्लेइंग फील्ड है क्या ये। तो ये कह देना, तो मैं तो आपको सिर्फ श्रेय दे रहा हूं, आप इसमें श्रेय लीजिए, कोई गलत बात नहीं है इसमें श्रेय लेने में।
धूल चेहरे पर थी, आईना पोंछता रहा, यही आपकी बीमारी है, यही आपकी बीमारी है।
अरे साहब, अरे साहब, देखिए ये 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 शेरो शायरी का जवाब तो मेरे साथी देंगे, बड़ा अच्छा देंगे, बखूबी देंगे, लेकिन कांग्रेस, आप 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 कह देते हैं,
धूल चेहरे पे थी, आईना पोंछता रहा। नहीं, वो भी देंगे, उनसे भी भिड़ेंगे, उनसे भी भिड़ेंगे, क्योंकि आप तो सिर पे आज बांध के आए हैं कि क्या बोलना है। लेकिन क्या आप इस मंच पे मुझे बताएंगे कि तीनों राज्यों में कांग्रेस की हार का जिम्मेदार कौन था? देखते हैं आज Pawan Kheda कितनी ताकत और हिम्मत दिखाते हैं।
देखिए साहब, बहुत स्पष्ट है, जिस एजेंडा को लेकर हम लोगों के बीच में उतरते हैं, हो सकता है वो एजेंडा हम लोगों तक नहीं पहुंचा पाते, और पहुंचा क्यों नहीं पाते? फिर से मैं कहूंगा मीडिया, तो आप कहेंगे फिर हमारा नाम ले लिया।
लीजिए,
विपक्ष और मीडिया का चोली दामन का साथ है। आज का विपक्ष अनाथ है, ये आप मानिए। इसलिए कहता हूं हार किसकी है, रुक रुक ले, रुक रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए।
तभी हमने तीन कांग्रेस के नेताओं को मंच पर बिठा रखा है, तीन कांग्रेस पार्टी के नेताओं को हमने मंच पर बिठा रखा है। पवन जी
आप तो छह और ले आइए बीजेपी के, उनको भी हम झेल लेंगे, आप चिंता मत करिए। आप सुन लीजिए पहले मेरी बात, पहले सुन लीजिए।
क्या बात कर रहे हैं सर।
कांग्रेस हारी, आप ये बात कर रही है, अरे लोकतंत्र हार रहा है उसकी चिंता आपको क्यों नहीं है? ये जो चुनाव के नतीजे आते हैं इसमें तो चलिए एक पार्टी हारती है, एक जीत जाती है, आपका एग्जिट पोल हार जाता है, आप जीत जाते हैं, चलता है ये सब। लेकिन जो बड़ी हार हो रही है वो लोकतंत्र की हो रही है, उस पर आपका ध्यान क्यों नहीं है? कैसे चुनाव आयोग बनेगा? आपने देखा कल पार्लियामेंट में, क्या इस तरीके से चुनाव आयुक्त बनाए जाएंगे? अगर ये कांग्रेस सरकार के दौरान होता तो आज नेशन विथ अन्ना करके अंजना ओम कश्यप सुबह से रात तक चैनल पे चलाती और सड़क पर अन्ना हजारे आ जाते। क्यों नहीं आते अन्ना हजारे? क्यों नहीं चलाती अंजना ओम कश्यप? बताइए मुझे जरा। ये स्थिति है आज इस देश की, इससे आप कब तक बच सकते हैं?
स्थिति ये है।
अकेला अनाथ विपक्ष लड़ रहा है और हमें गर्व है कि हम लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे, मरने के दम तक लड़ते रहेंगे।